पीवी सिंधु को 10 लाख रुपए और हिमा दास को पचास हजार क्यों? आजकल फेसबुक और वायरल मैसेज में लिखा है कि भारत सरकार केवल हिमा दास को पचास हजार रुपये का इनाम देगी, जिसने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है। कौन कहता है कि हमारे देश में जातिवाद नहीं है? इस देश में यदि हिमा के स्थान पर कोई सवर्ण जाति का खिलाड़ी होता तो पाँच करोड़ की राशि और रहने को घर मिल जाता। इससे संबंधित कई तरह की जातिगत टिप्पणियां आपको मिल जाएगी और सच्चाई यह है कि इस टिप्पणी से बहुत लोग अछूते नहीं रहे। एक अन्य टिप्पणी की तस्वीर में हिमा दास पूर्व एथलीट पीटी उषा के साथ दिखाई दे रही है। ये दावा किया गया है, मूल निवासी एक कोच है, मूल निवासी धावक है, इसलिए सरकार भेदभाव कर रही है। आपको समझना चाहिए कि उनकी ईमानदारी के कारण सफलता मिली है, अन्यथा मनुवादी हर जगह चोर है। कुछ इस तरह से टिप्पणी की गई है। ये सच हो सकता है कि हिमा दास एक दलित है। गूगल की सहायता से असम में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित आठ निर्वाचन क्षेत्रों बोको, मंगलदोई, जगरोड, राहा, डेरगांव, रतबारी, धोलाई, अभयपुरी दक्षिण के विधायकों के बारे में पता लगाया। इनमें से तीन विधायकों नंदिता दास कांग्रेस, गुरुज्योति दास भाजपा और दिम्बेश्वर दास भाजपा का उपनाम दास है। हिमा का उपनाम भी गुलाम है। संभव है कि वो दलित हो, लेकिन ये दावा सही नहीं लगता है कि उनके दलित होने के कारण सरकार ने उन्हें वो सम्मान नहीं दिया जिसके वे हकदार थे। ये जानने के लिए आइए उन पुरस्कारों पर एक नज़र डालें। हिमा दास ने स्वर्ण पदक जीतने के बाद असम सरकार ने उन्हें 50 लाख रुपए की राशि देने की घोषणा की। साथ ही उन्हें असम में खेल का ब्रांड एम्बेसडर बनाने का फैसला किया गया। इसके अलावा कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री जी परमेश्वर ने हिमा दास के लिए 10 लाख रुपए के इनाम की घोषणा की है। असम के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई ने भी अपने एक ट्रस्ट से एक लाख रुपए देने की घोषणा की है। पूर्व राज्य मंत्री गौतम राय ने एक लाख रुपए देने की बात कही है। असम एथलेटिक्स एसोसिएशन और असम ओलंपिक एसोसिएशन ने हिमा दास के लिए दो दो लाख रुपए के इनाम की घोषणा की है। इसी समय फिनलैंड में रहने वाले भारतीयों ने भी हिमा के लिए एक लाख रुपए इकट्ठा किए हैं। बहुत से लोग इस बात पर आपत्ति करते हैं कि केंद्र सरकार की ओर से केवल पचास हजार रुपये के पुरस्कार के अलावा कुछ भी नहीं दिया गया था, लेकिन ये सही नहीं है। खेल मंत्रालय ने अपने लक्ष्य ओलंपिक पोडियम योजना में हिमा को शामिल किया है। केंद्र सरकार अब 2020 टोक्यो ओलंपिक तक हिमा दास की तैयारियों से लेकर व्यक्तिगत ट्रेनर तक पूरा खर्चा उठाएगी। उन्हें अपनी जेब से कुछ नहीं देना होगा। इसके अलावा आउट ऑफ पॉकेट भत्ते के तहत हर महीने पचास हजार रुपये देने का फैसला किया गया है। हालांकि इसे प्रतियोगिताओं की प्रतिष्ठा के तर्क से भी देखा जा सकता है। बहुतों का मानना है कि हिमा दास ने अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में जीतकर देश को गौरवान्वित करने का अवसर दिया है।
लेकिन इस मामले में ओलंपिक से बेहतर कुछ नहीं है। दुनिया के सबसे बड़े और प्रतिष्ठित खेल प्रतियोगिता ओलंपिक में देश को पदक दिलाने वाले खिलाड़ियों को करोड़ों रुपए का पुरस्कार दिया जाता है। यही कारण है कि महिला पहलवान साक्षी मलिक और बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु को पुरस्कार के रूप में करोड़ों रुपए मिले। ओलंपिक प्रतियोगिता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि भारतीय जिम्नास्ट दीपा को पदक नहीं जीतने की स्थिति में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए नगद इनाम दिया गया था। एक खंड के अनुसार अगर हिमा दास ओलंपिक में पदक जीतती है और उन्हें भी अभी भी उपयुक्त पुरस्कारों से सम्मानित नहीं किया जाता है तो दलितों के खिलाफ भेदभाव का तर्क दिया जा सकता है। अभी के लिए अपनी वर्तमान उपलब्धि पर सम्मानित किए गए सम्मानों को कुछ भी नहीं घोषित करना अनुचित होगा। अभी हाल ही में पीवी सिंधु को लेकर केंद्र सरकार द्वारा 10 लाख रुपए देने को लेकर भी टिप्पणी किया जा रहा है। इसे हिमा दास के केंद्र सरकार द्वारा दिया गया पचास हजार रुपये के साथ तुलना किया जा रहा है। जानने योग्य बात यह है कि पीवी सिंधु लक्ष्य ओलंपिक पोडियम योजना में पहले से ही शामिल है और पहले ओलंपिक में भी पदक जीत चुकी है। शायद इसलिए केंद्र सरकार ने पीवी सिंधु को 10 लाख रुपए देकर सम्मानित किया।